प्रित्वी को बचाया भी पर उसके बाद अंतरिक्ष में कुछ रंग बरंगे इंफिनिटी स्टोन्स को ढूंडे निकला कुछ नहीं मिला मिला तो एक कांटो भरा रास्ता जिस पे मिली मौत और बरबादी ये जन्जीरें आखिरकार ये पिंजरा और यहां मिले तुम तुम्हे क्या लगता है यहां कब तक रुकना होगा थार ओडिन का पेटा साटर उलू का पठ्था तुम अब तक जिन्दा हो मुझे लगा पिता जी ने तुम्हे उस त्रेता योग में मार डाला था मैं मर नहीं सकता जब तक मेरी खिस्मत मुकमल और तुम्हारा घर बरबाब ना हो आ तुमने बताया तुस समझाए मुझे भी कई दिनों से डरावने सपने आ रहे है कि आजगार्ड की लंका देहनो रहे है और तुम सटे पुझ गुमाए इधर उदर भुदक रहे हो वो सपना नहीं रागनरॉक है एजगार्ड का सर्वनाश भविश्यवानी के मुताबिक रुको रुको मैं जरा घूम के आता हूं हमारा कनेक्शन बस बनी रहा था की हाँ तो रागनरॉक बताओ जोरा क्या है यह प्रिले मेरा समय आ गया है जब मेरा मुकुट और अनंत अगनी मिलेंगे मेरी शक्ती चरम सीमा पे होगी परवतों से उचा होगा मेरा मस्तक और मेरी तलवार की नोक पे होगी एजगार्टी भाई एक सकीन ने कसम से मैं हिल भी नहीं रहा है यह अपने आप ही गूम रहा है एक सेकिन भाई, सोरी अच्छा तो बात को समझने दो तुम अपने इस मुकुट को अनंत अगनी में डालोगे और फिर बड़े हो जाओगे जैसे कोई बरगत जैसे परवत वही अनन दगनी जिसे ओडिन ने चुपा रखी एसगार्ड में ओडिन एसगार्ड पर नहीं है और तुम यहां हो तो एसगार्ड को बचाएगा कौन अच्छा तो कहां है वो मुकुट यही है मेरा मुकुट मेरी शक्ति का स्रोथ यह तुम्हारा मुकट है तुम उसे रोक नहीं सकते मैं एसकाट का अन्थ हूँ और तुम भी सब का सर्वनाश सब होंगे भास्म ओ इतना गुसा सच कहूं तो तुम्हे बड़ा होके पूछ खुमाते आग लगाते देखना मासेदार होता लेकिन इस पिचर का क्लाइवेक्स थोड़ा अलग है क्योंकि मैं अभी ये जनजीर तोड़के तेरे सींगो खाड़के तेरी मागुजार के एसगार के तिजोरी में डालने वाला हूं तुम रागनराग रोक नहीं सकते क्यों लड़ रहे हो क्योंकि आरके जीतने वाले को प्रड़ कर दो झाल झाल